Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। अपने पिछले वीडियो में हमारे 340 का टारगेट अचीव होने के बाद मैं आप लोगों को कुछ ट्रेड नहीं दिया हूं बंधन बैंक पे, और प्रीवियस सपोर्टेड वीडियो में कंप्लीटली एनालिसिस करके बताया था। दोस्तों बंधन बैंक में हम लोग जब तक ट्रेड नहीं करेंगे जब तक ये 300 का लेवल ब्रेक नहीं करेगा, जब तक हम लोग ट्रेड नहीं करेंगे जब तक ये 340 यानी 340 का लेवल ब्रेक नहीं करेगा। क्यों बताया था मैं, उसका रीजन था दोस्तों हमारा MACD। रीजन क्या है ये आपको ये भी जानना चाहिए। ये प्लस लेवल MACD है दोस्तों, ये माइनस लेवल MACD है। प्लस लेवल में कभी भी सेलिंग होता है, माइनस लेवल में कभी भी बाइंग होती है। प्लस लेवल पे कभी भी बाइंग नहीं हो सकती, माइनस में कभी भी सेलिंग हो नहीं सकती। अगर प्लस लेवल सेलिंग में बाइंग हो रही है तो ये बायर को कैच करेगा। आप यहाँ पे देख सकते हो बायर कैच हो चुका है। Loose candle formation red colour का जो होता है वीक कैंडल, जिसे हम लोग बोलते हैं बाइंग इंडिकेशन, एंड ये क्लब होने से पहले ग्रीन कलर का होलोग्राम कैंडल देता है, जिस वजह से पब्लिक क्या समझती है यहाँ पे बाइंग हो रहा है, पर बाइंग हो रहा है प्लस लेवल पे जो इम्प्रॉपर है, इसीलिए यहाँ पे बायर कैच हुआ है। एंड उसके बाद भी यहाँ प्लस लेवल पे ही लूज कैंडल फॉर्मेशन दे रहा है, जिस वजह से यहाँ पे भी बायर कैच हुआ है, आज के डेट तक भी बायर कैच हुआ है। इसीलिए अपने प्रीवियस वीडियो में कंप्लीटली बता दिया था दोस्तों, हमारा जो ब्रेकडाउन लेवल है वो है ये, एंड हमारा जो ब्रेकआउट लेवल है जो इसने पुराना वाला ब्रेकआउट दिया वो ये है, एंड उससे ज्यादा पुराना वाला ब्रेकआउट ये है, ठीक है। एंड यहाँ पे इसका जो ब्रेकआउट दिया इसने रिसेंटली यहाँ पे दिया, जो इम्प्रॉपर ब्रेकआउट है। इम्प्रॉपर ब्रेकआउट कभी भी स्टॉक मार्केट में ब्रेकआउट से ब्रेकडाउन, ब्रेकडाउन से ब्रेकआउट, ब्रेकआउट से ब्रेकडाउन जाना चाहिए। अगर इन बिटवीन कहीं पर भी नया ब्रेकआउट, नए ब्रेकडाउन लेवल्स बना रहा है, इसका मतलब ये है कि स्टॉक इम्प्रॉपर रैली में है, यहाँ पे बायर कैच होगा। और आप देख सकते हो यहाँ पे भी बायर कैच हुआ है और यहाँ पे भी बायर कैच हुआ है। जो ऑलरेडी बंधन बैंक पे रुके हुए हैं दोस्तों, आप लोगों को एवरेज इसमें 295 पे ही करना है। अगर हम लोग फ्रेश एंट्री बंधन बैंक में ले भी रहे हैं तो हम लोग 290 के बिलो ही लेंगे दोस्तों। और अगला वीडियो मेरा फ्रेश बाइंग का ही होगा और ये ऑन डिमांड वीडियो है। कई लोगों ने मुझे मैसेज करके पूछा, इसलिए मैं ऑन डिमांड वीडियो बना रहा हूँ। अब ये 60 to 40 RSI stock appreciation and stock depreciation में है, अभी स्टॉक डिप्रिसिएशन में ही है, जिस वजह से स्टॉक का वैल्यू आपको काफी डिक्रीज होता हुआ दिखेगा।
अगर ये ब्रेकआउट ब्रेक कर रहा है 305 लेवल का तो दोस्तों 100% श्योर स्टॉक आपको 290 के बिलो और 290 के नज़दीक देखने को मिलेगा, जिधर आपको वहीं एवरेज करना है, जिधर आपको वहीं पे फिर से री एंट्री लेनी है। फिर से बता रहा हूँ, जब तक ये ब्रेकडाउन ब्रेक करके बाउंस बैक नहीं करता, ब्रेकआउट ब्रेक करके न्यू वैल्यू ट्रेंड नहीं बनाता, तब तक बंधन बैंक में इन्वेस्ट करना मेरे लिए रिस्क है और बेकार भी है।
ये मेरा telegram channel है दोस्तों और ये मेरा इंस्टाग्राम पेज है। अगर आप अभी तक telegram channel को ज्वाइन नहीं किए हो, for regular updates and stock market intraday tips के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेरा telegram channel. अगर आपको कोई Queries है तो आप मेल नहीं कर पा रहे हो तो ईजीएस्ट वे है दोस्तों, आप इंस्टाग्राम पे मुझे DM कर सकते हो। आपके हेल्प के लिए ही मैं इंस्टाग्राम का पेज ओपन किया हूँ। अगर आप, मैं फिर से बोल रहा हूँ, अगर आपने अभी तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, telegram channel को ज्वाइन नहीं किया है, इंस्टाग्राम पेज को फॉलो नहीं किया है, तो दोस्तों जल्दी ही कर लीजिए। Thank you. Bandhan bank limited का ये 15 मिनट्स का इंटरडे कैंडल चार्ट है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। 15 मिनट्स के हिसाब से बंधन बैंक के अंदर improper total buying and full on selling pressure देखने को मिला, जिसके अंदर स्टॉक अंडर बॉटम फिशिंग में आ गया। कौन सा भी स्टॉक अंडर बॉटम फिशिंग में आता है उसके अंदर यही ट्रेंड बनता है कि वो स्टॉक ऊपर ही जाएगा। तो दोस्तों डेफिनेटली मंडे लाइव मार्केट में आपको बंधन बैंक अपर ट्रेंड रैली में दिखेगा, बिकॉज बैंक निफ्टी आज सेकंड हाफ में जो सेलिंग प्रेशर लिया है उसका फर्स्ट हाफ का जो मंडे लाइव मार्केट है वो बाइंग ही देने वाला है। जो बैंक निफ्टी का वीडियो अपलोड करूंगा उसके अंदर आप देख लेना। Third June 2022 Friday Bandhan bank का क्लोजिंग है 319.45 पैसा और ये मैं टारगेट निकाल रहा हूँ फॉर सिक्स जून 2022 मंडे के लिए। मंडे लाइव मार्केट में आपको मेरे लेवल्स पे बाइंग अपॉर्चुनिटी या सेलिंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले, आप मेरे target and stop loss live market में लेकर चल सकते हैं दोस्तों।